दोस्तों कहते हैं कि इंसान का जब वक्त बदलता है तो दिर नहीं लगती और नहीं उसे पदा चलता है सफलता ये नहीं देखती कि इंसान गरीब है या अमीर बस जिसे मिलनी होती है सफलता मिली जाती है और वो रातो रात सफलता को पा लेता है और एक चमकते हो इस तारे की तरह आसमान पर चा भी जाता है दोस्तों आज हम आपको एक ऐसी औरत के बारे हैं बताएंगे जो बेहादी बुजर्ग है लेकिन उसकी पॉपुलारिटी किसी भी बॉलिवूड स्टार्स से कम नहीं है भले ही चेहरे पर चमक नहों लेकिन उसकी किस्मत बेहादी चमक दार है शायद इसलिए आज बॉलिवूड स्टार उनके यहाँ जाकर जमीन पर बैटकर चाय का मजा लेते हैं जी हां बहुत से बॉलिवूड स्टार्स को उनकी चाय बहुत पसंद है इसलिए उनके पास जाकर वो चाय पिया करते हैं तो आई जानते हैं कि कौन है ये बुजरुग महिला और उनकी चाय इतनी मशूर क्यों है दोस्तों चाय का कमाल तो आप सब देखी चुके हैं बात करें हमारे प्रधान मंतरी श्री नरिंद्र मोदी जी की तो ऐसा कहा जाता है कि वो पहले चाय बनाये करते थे और सबको पिलाये करते थे लेकिन आज उनकी किस्मत ऐसी चमकी कि वो भारत के प्रधान मंतरी बन कर बैठे हैं आज नरिंद्र मोदी जी ने अपनी पैचान देश में ही नहीं बलकि विदेशों में भी इस कदर बना ली है कि लोग उनके नाम से ही उनको पहचानते हैं और उनकी बहुत एज़द करते हैं लेकिन दोस्तों आज हम आपको नरिंद्र मोदी जी के बारे में नहीं बताएंगे मुद्द चायका तो है लेकिन चाय से इंसान कितना मशूर हो सकता है वो इस बुजर्ग महिला की चमक देखकर आप जान सकते हैं जिस बुजर्ग महिला को आप इन तस्विरों में देख रहे हैं वो कोई मामूली महिला नहीं है पलकि ये एक ऐसी महिला है जिसके हाँ पर आकर बड़े-बड़े सिलेब्रेटीज भी जमीन पर बैटकर चाय का लुथ फोठ आते हैं जी हाँ आप भी ये सुनको एहरान हो गए ना लेकिन ये सच है दरजल जिस महिला को आप देख रहे हैं इस महिला के पिचर शेखर कपूर ने अपने ट्विटर अकाउंट पर शेयर की थी और इस महिला के तस्विरें देख कर सभी सिलेब्रेटीज ने जानना चाहा कि आखिर ये महिला है कौन जहां बड़े-बड़े स्टार्ज जाकर जमीन पर बैटकर चाय पीते हैं जबकि इस बुड़ी महिला के पास तो इतने पैसे भी नहीं है जितने दूसरे चाय वालों के पास होंगे एक टूटी-फूटी जोपडी में रहने वाली ये महिला चाय पनाने का काम करती है और सब को चाय पिलाती है दरसल बाद यू हैं दोस्तों की कुछ सालों पहले इस बुजर्ग महिला के पती का देहान थो गया था जिसके बाद घर चलाने के लिए इसको अपनी जोपडी के बाहर छोटी सी जगह में ही चाय बनाने का काम शुरू करना पड़ गया एक बार जब जैकी श्राफ वाहां से गुजर रहे थे तो उन्होंने इस बुजर्ग महिला के हाथ की चाय पी वो भी जमीन पर बैट कर कोई वीडियो हमें कमेंट में जरू बताइए इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी बाटियो और हमारे चैनल को अगर आपने अब तक सब्स्राइब नहीं किया है तो सब्स्राइब कर लिजे क्योंकि हम आगे भी आपसे मिलते रहेंगे इसे तरना की कुछ रोचक औ के साथ तब तक के लिए दीजे हमें इजाज़त अपना खयाल रखिए हमारा इंदार करिए नमस्कार